Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए सिंगल कलर में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें ट्वेल्व के मल्टीपल प्लस थ्री करके फंदे लेने होंगे। यहाँ पे मैंने सत्ताईस फंदे लिए हैं, बारह बारह और प्लस तीन। इस तरह मैंने यहाँ पे सत्ताईस फंदे लिए हुए हैं। डिज़ाइन हमारा चार लाइनों का है, लेकिन आठ लाइनों में बन के कंप्लीट होगा। सबसे पहले आप बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ़ से ये डिज़ाइन हमारा शुरू होगा। फ्रेंड्स, बहुत ध्यान से देखिएगा, बारह फंदों में हम डिज़ाइन बना रहे हैं। शुरू के तीन फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। पहला फंदा मैंने स्लिप कर लिया है, आप चाहें तो बुन भी सकते हैं। दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं, ये हमने तीन फंदे उल्टे बुन लिए हैं। अब धागे को पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदों को हम लूज़ कर लेते हैं ताकि बुनने में हमें आसानी हो। तीन फंदों को एक साथ हम सीधे फंदा हम जैसे बुनते हैं, तीन फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे, यानी हमने तीन का एक कर दिया है। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, सिलाई पे लपेटते हुए पीछे ले जाएँगे, फिर एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को ऐसे लपेटेंगे, पीछे ले जाएँगे, ये दो फंदा हमने सीधे बुन लिया है। फिर से धागे को ऐसे लपेटेंगे, तीसरी बार तीसरे फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे। अब हमने फिर से यार्न ओवर करना है, धागा लपेटना है। अब हमने क्या करना है, ये तीन फंदे हैं, तीन का एक करना है, लेकिन अब हमने क्या करना है, पहले वाले फंदे को हम सीधा कर लेंगे। पहले फंदे को हमने सीधा कर लिया है। अब ये तीनों फंदों को एक साथ हम बैक लूप से पीछे की तरफ से तीन का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। अब इस तरह बारह फंदों में हमारा डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गया है। धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये डिज़ाइन हमारा फिर से रिपीट हो रहा है। तीन फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। धागे को पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदों को हम पहले लूज़ कर लेते हैं। तीनों फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे। धागे को ऊपर से अपनी तरफ लाएंगे और सिलाई पे लपेटते हुए पीछे ले जाएंगे। फिर एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। दूसरी बार फिर धागे को हमने लपेटना है और दूसरा फंदा भी हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को अपनी तरफ लपेटना है, ऐसे लपेटेंगे और तीसरा फंदा हम सीधा बुन लेंगे। धागे को लपेटेंगे और फिर से हमने तीन फंदों का एक करना है। धागे को ऐसे पहले फंदे को हम सीधा करेंगे। पहले वाले फंदे को हमने सीधा कर लिया है। अब तीनों फंदों को एक साथ हम पीछे की तरफ से तीन का एक करते हुए सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बुन लेंगे।
डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। बैक साइड में हमने क्या करना है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तीन फंदे जो हमने उल्टे बुने हैं, बैक साइड में हमारे ये सीधे बुने जाएँगे। जो सीधे फंदे हमने जाली दे के बनाए थे, इनको हम उल्टा बुनेंगे। अब आते हैं बैक साइड में। अब ये तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और बीच में नौ फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, ये जाली वाला फंदा है, इसको ध्यान से देखिएगा। इसको हमने ऐसे लेना है। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं। धागा पीछे करेंगे और फिर से ये तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे, जो उधर हमने उल्टे बुने थे। तीन फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और फिर से हम नौ फंदे उल्टे बुन लेंगे। एक, ये जाली वाला फंदा है। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। धागे को पीछे करेंगे और ये तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आगे हमने क्या करना है थर्ड रो में। थर्ड रो हमारी बहुत आसान है। तीन फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, नौ फंदे सीधे बुनने हैं। फिर तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, नौ फंदे सीधे बुनने हैं और लास्ट में तीन फंदे उल्टे बुनने हैं। मैं बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। पूरी रो को हमने ऐसे बुनना है, तीन फंदे उल्टे, नौ फंदे सीधे। मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमने कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं फोर्थ रो बैक साइड में। अब यहाँ पे भी हमने सेम ऐसे ही करना है, तीन फंदे सीधे बुनेंगे और नौ फंदे उल्टे बुनेंगे। तीन फंदे सीधे बुनेंगे, नौ फंदे उल्टे बुनेंगे, लास्ट में तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये रो को मैं ऐसे बुन के कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तीन फंदे सीधे और नौ फंदे उल्टे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और नौ फंदे उल्टे।
पूरी रो में हमने ऐसे ही करना है। मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अब डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ से डिज़ाइन हमने फिर से रिपीट करना है, पर ध्यान दीजिएगा कि स्टार्टिंग में थोड़ा चेंज होगा, बाकी सेम फर्स्ट रो की तरह ही बनाना है। अब हमने क्या करना है, ये वाला डिज़ाइन जो है ये तीन फंदे उल्टे का यहाँ बीच में आ जाएगा और ये वाला डिज़ाइन यहाँ पे आ जाएगा। बस इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब ये वाला यहाँ कैसे आएगा, ये टोटल हमारे नौ फंदे हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक नौ फंदे हैं। तीन फंदे का एक कर देंगे इधर हम, तीन फंदे का एक कर देंगे, बीच वाले तीन फंदे पे हम ये तीन फंदे उल्टे लाएंगे। और ये वाला डिज़ाइन यहाँ कैसे आएगा वो आपको बता देती हूँ। तीन फंदे तो हमारे ये इधर उल्टे कर, तीन का एक कर देंगे, फिर एक ये फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर जाली देंगे, फिर सीधा बुनेंगे, फिर जाली देंगे, फिर सीधा बुनेंगे, फिर यार्न ओवर करेंगे। अब देखिएगा कैसे करना है। स्टार्टिंग बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि स्टार्टिंग सही हो जाएगी तो पूरा पैटर्न हमारा सही चला जाएगा। डिज़ाइन की फिफ्थ रो है, ये सबसे मेन रो है। एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को ऐसे यार्न ओवर करेंगे और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को यार्न ओवर करेंगे। अब हमने तीन फंदे का एक करना है। पहले फंदे को हम ऐसे सीधा कर लेंगे। तीन फंदों का एक साथ हम बैक लूप से तीन का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। और फ्रेंड्स यहाँ से हमारा डिज़ाइन फिर से फर्स्ट रो की तरह रिपीट होगा। धागे को अपनी तरफ लाएंगे। अब ये तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था। तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदों को हम पहले लूज़ कर लेते हैं। लूज़ करने के बाद तीनों फंदों को सीधे फंदे की तरह ऐसे तीन का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तीन का हमने एक कर दिया है, दो फंदे हमारे यहाँ पे कम हो गए हैं। अब बीच में हमने जाली दे करके फंदे बढ़ाने हैं। धागे को ऐसे लपेटेंगे, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को लपेटेंगे, फिर से एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को लपेटेंगे, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को लपेटेंगे। इस तरह चार फंदे हमारे यहाँ पे बढ़ चुके हैं। दो फंदे हमारे इधर एडजस्ट हो जाएंगे और दो फंदे हमारे इधर हो जाएंगे। अब हमने यहाँ पे तीन का एक करना है, यार्न ओवर हमने कर लिया है। अब इस वाले फंदे को हम सीधा करेंगे और तीनों फंदों को एक साथ हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदों को हमने एक करना है, लूज़ कर लेते हैं। तीनों फंदों को एक साथ हम सीधा बुन लेंगे।
यार्न ओवर करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। फिर से धागे को अपनी तरफ ला के लपेटते हुए सिलाई में पीछे ले जाएंगे और एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। लास्ट वाले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब लास्ट में हमारे पास यहाँ पे छः फंदे हैं। अब छः फंदों को हम पहले उल्टा बुनेंगे, क्योंकि इधर हमने सीधा बुना था। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब बीच में हमारे नौ फंदे आएंगे। बस किनारे किनारे पे हमारे छः फंदे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बुन लेंगे। दो, तीन। धागे को अपनी तरफ करेंगे और लास्ट के छः फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। ये जाली वाला फंदा है। तीन, चार, पाँच, छः। इस तरह डिज़ाइन की सिक्स रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब सेवन्थ रो बहुत आसान है। आपको क्या करना है, छः फंदे हम सीधे बुनेंगे, तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, बीच में नौ फंदे हम सीधे बुनेंगे, तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, लास्ट में छः फंदे हमने सीधे बुनने हैं। मैं बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। डिज़ाइन की सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं एट्थ रो बैक साइड में। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, छः फंदे हम उल्टे बुनेंगे, चार, पाँच, छः। धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। धागा अपनी तरफ करके नौ फंदे उल्टे बुनेंगे। धागा पीछे करके तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट के छः फंदे हम उल्टे बुनेंगे। इस तरह डिज़ाइन की एट्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। इसके साथ ही डिज़ाइन पे बन के हमारा ओवर हो गया है। आपने इन्हीं एट रोज़ को बार बार दोहराना है। फ्रेंड्स, आपने इन्हीं आठ लाइनों को बार बार दोहराते जाना है तो डिज़ाइन कुछ इस तरह से बन के नजर आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप जैकेट में, कार्डिगन में, कोटी में कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सुंदर लगेगा। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। बैक साइड से भी आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है।
फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो ज़रा भी पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।